तैयारी के दौरान किसी तरह की मुश्किल आई पढ़ाई में, इमोशनल या इकोनॉमिकल?
हाँ, सभी तरह की कठिनाई आती थी। कभी कभी सोचा करता था तो डिप्रेस्ड हो जाता था कि क्या करूँ क्या ही ना करूँ, कि मेरी आर्थिक प्रॉब्लम, मैं बीपीएल परिवार से बिलोंग करता हूँ, तो घर की स्थिति थोड़ी दयनीय थी, तो मैं सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा फोकस करता था। पापा का बीच में दो हज़ार अठारह में थोड़ा पैरालिसिस हुआ था, वो कहीं जा नहीं सकते थे, पर हाँ जब मैं मिला तो मुझे गले से लगा लिए, बस वही मेरे लिए बहुत बड़ा तोहफ़ा है।
इस कामयाबी के लिए आपको एटलीस्ट घर में आपकी माँ ने आपका फेवरेट खाना तो खिलाया होगा बनाकर?
आ, घर में माँ मेरे फेवरेट वो छिलका रोटी जो होता है, मैं बहुत मिस करता हूँ माँ का, तो गया तो वो मिल गया।
नमस्कार, The Followup देख रहे हैं आप। आप सब ये जानते हैं कि JPSC का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया गया है और कई सारे युवा जो हैं वो अधिकारी बनने जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ सुभाष अनुराग एक्का हैं और इन्होंने भी JPSC में कामयाबी हासिल की है। पहले तो आप बताइए कि परीक्षा का माध्यम आपका क्या था, रैंक क्या है और कौन सी सेवा आपको मिल रही है?
सर, मेरे परीक्षा का माध्यम था हिंदी और मेरा रैंक है 229, और मुझे शिक्षा सेवा मिला हुआ है।
तो ये आपका कौन सा प्रयास था JPSC में? आपने पहले भी ट्राई किया था, पहला प्रयास था?
सर, ये मेरा पहला प्रयास था।
पहले प्रयास में ये कामयाबी आपने हासिल किया, कितना एक्साइटमेंट आपको है, घर वाले का रिएक्शन क्या है इसमें?
इसमें सभी खुश हैं घर वाले, उम्मीद था तो उस पर मैं खरा उतरा तो सब बहुत खुश है घर में।
अच्छा, आपने जब रिजल्ट आने के बाद जब पहली बार अपने पिताजी को ये बताया, फ़ोन करके बताया होगा, जाहिर सी बात है, क्या कहा, क्या बातचीत हुई आपकी और पिताजी के बीच जो पहली बातचीत थी?
पिताजी और मेरे बीच में जो पहली बातचीत हुई उनसे, जब मैंने कॉल किया उन्हें तो सबसे फर्स्ट की वो सुन के तो रोने लगे, फिर कहे कि बेटा जिस चीज़ का इंतज़ार था आखिर मेरा सपना पूरा हो गया।
माँ से बातचीत हुई, क्या कहा?
माँ से बातचीत हुई, उनका भी उनके भी आँख में आंसू था, वो भी रोने लगी, वो तो कुछ बोल ही नहीं पाई।
मतलब खुशी में और भाव विभोर हो गई।
हाँ, तो उन उनके मुंह से एक वर्ड भी नहीं निकला, बस रोती रही। फिर
अभी तक मुलाकात हुई है उन लोगों से?
हाँ, घर गए हुए थे तो मिल के आ गए फिर से। यस।
किस तरह से सेलिब्रेट किया घर में आपने इस चीज़ को, इस कामयाबी को?
जाके मैंने सबसे मिला, सब बहुत खुश थे। फिर वही सबसे मिले, जितने भी मेरे रिलेटिव्स थे सभी कोई आए हुए थे, तो सबसे मिला और सेलिब्रेट तो किया घर में।
इस कामयाबी के लिए आपको एटलीस्ट घर में आपकी माँ ने आपका फेवरेट खाना तो खिलाया होगा बनाकर?
यस, घर में माँ मेरे फेवरेट वो छिलका रोटी जो होता है, मैं बहुत मिस करता हूँ माँ का, तो गया तो वो मिल गया।
छिलका रोटी माँ ने खिलाया।
यस।
पापा की तरफ से कुछ तोहफा मिला, गिफ्ट मिला आपको?
आ, पापा तो आ, इनका पापा का बीच में आ, 2018 में थोड़ा पैरालिसिस हुआ था, वो कहीं जा नहीं सकते थे, पर हाँ जब मैं मिला तो मुझे गले से लगा लिए, बस वही मेरे लिए बहुत बड़ा तोहफा है।
सुभाष, थोड़ा सा अपने फैमिली बैकग्राउंड के बारे में आप बताइए कि आप कहाँ से आते हैं और कैसा रहा जर्नी ये?
आ, मेरा जो गांव है वो गुमला जिला का बिशुनपुर प्रखंड पड़ता है, अंकुरी हर्राटोली, उत्तरी कोयल के नीचे किनारे एक बसा हुआ छोटा सा गांव है। मैं वहीं से बिलोंग करता हूँ, एक छोटा सा कृषक परिवार है, तो मैं वहीं से हूँ।
एजुकेशन कैसी रही आपकी? क्योंकि जिस इलाके से आप आते हैं, आप बिशुनपुर प्रखंड आप कह रहे हैं गुमला का, वो उग्रवाद प्रभावित है और विकास के पैमाने पर भी आप तो अच्छे से हालात से वाकिफ़ होंगे, उसके बारे में थोड़ा बताइए कि किस तरह के हालात हैं, कैसा दिखता है आपका गांव?
आ, मेरा गांव नॉर्मली एक बहुत छोटा सा गांव है, मतलब एक मैदानी क्षेत्र है। नॉर्मली यही कहा जाता है कि उस क्षेत्र में जैसे पहाड़ पर्वत हैं, लेकिन जो मेरा गांव है वो सेंटर में पड़ता है, तो थोड़ा सा मैदानी इलाका है। और मेरे गांव के बगल में एक नदी है, उत्तरी कोयल नदी के उस पार जस्ट एक मिशन स्कूल है, संत जोसेफ उच्च विद्यालय बनारी। मैं वहीं से सिक्स क्लास तक पढ़ाई किया। उसके बाद में फिर सेल्फ स्टडी के ज़रिए मैंने बाकी की पढ़ाई, हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी की और प्राइवेट से मैंने गुमला से वो मैट्रिक की परीक्षा पास की।
आपने कहा कि सिक्स क्लास के बाद हाई हाई स्कूल की कुछ सालों की पढ़ाई आपने आ, क्या कहते हैं सेल्फ स्टडी के ज़रिए की, क्या कारण थे? दूरी थी स्कूल की या क्या कारण?
सर, इसमें दूरी का कोई का इशू नहीं था, इसमें था कि मेरी आर्थिक प्रॉब्लम, मैं बीपीएल परिवार से बिलोंग करता हूँ, तो घर की स्थिति थोड़ी दयनीय थी, तो मैं सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा फोकस करता था और एडमिशन तो था स्कूल में, लेकिन मैं जाया नहीं करता था, तो फिर मैंने मुझे प्राइवेट से देना पड़ा, फॉर्म अप्लाई करना पड़ा और फिर मैंने मैट्रिक की परीक्षा पास की।
तो क्या मतलब जहन में पढ़ाई के दौरान jpsc ही था, सिविल सर्विसेज ही था या कुछ और भी आप कर रहे थे? बैकग्राउंड कैसा रहा, क्या स्ट्रीम क्या था?
सोच तो शुरू से थी सर, सोच शुरू से थी कि मुझे jpsc करना है, लेकिन कभी-कभी जैसे लगता था कि जो कंपटीशन अभी के समय में जो चल रहा है, तो लगता था कि क्या करूँ क्या नहीं करूँ। तो कभी-कभी लगता था कि कोई प्रतियोगिता परीक्षा का फेस करके अगर उस पर सफल हो जाऊँ तो उस पर मैं चला जाऊँ। इसी में बढ़ते रहा और फाइनली अभी मैं यहाँ हूँ।
jpsc के तैयारी के दौरान किस तरह से मुश्किलें आईं, क्योंकि ranchi में आपको रह के तैयारी करनी थी, शुरुआत से लेके सफलता तक के बारे में थोड़ा बताइए आप।
ranchi में शुरू शुरू आया तो आ, सबसे पहले मैंने ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया यहाँ, तो हॉस्टल मिल गया। हॉस्टल कंप्लीट कर ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद में मैं एक बड़े भैया रहते हैं करमटोली में, तो उनके पास चला गया। फिर उन्हीं के पास रह के मैं तैयारी करता था।
उनके पास जाने की वजह क्या नाम है उनका?
उनका नाम है जितेंद्र कच्छप, डाल्टनगंज के हैं। तो वे बहुत हेल्प करते थे। मेरा फैमिली बैकग्राउंड भी आर्थिक दृष्टि से थोड़ा कमज़ोर रहा है, तो उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है इसमें मुझे आगे बढ़ाने में।
किस तरह की मदद उन्होंने की आप?
वे आर्थिक और उनका जो उन प्रेरित करते थे इस क्षेत्र में आने के लिए कि नहीं तुम कर सकते हो ये, तो उन्हीं का एक योगदान रहा है मुझे इस क्षेत्र में आने को मजबूर कर दिया।
उन्होंने बहुत प्रेरित किया और मतलब हेल्प के बारे में कि किस तरह की आर्थिक मदद उन्होंने की, किताबों के ज़रिए या पढ़ाया आपको अपने से, क्या किया?
उन्होंने आर्थिक मदद की, साथ में मुझे गाइड भी करते रहे बीच बीच में कि ये करो ये ना करो, ये करो ये करना करो। तो फिर उसके बाद में मैंने आ, सिविल सेवा का जब पीटी जब आया तो इस पे मैंने दिया पीटी एग्जामिनेशन। तो फिर आ, मेरे भैया हैं यहाँ अमित भगत, सदर सीईओ ranchi के, तो वे आगे आए और मुझे यहाँ कैटलिस्ट में, कैटलिस्ट कोचिंग सेंटर में एडमिशन कराए और फिर मैंने यहीं से तैयारी की।
उन्होंने इनिशिएटिव खुद लिया आपके मतलब jpsc के पीटी निकालने के बाद अमित भगत
यस, नहीं वो पहले से कहते थे कि नहीं तैयारी करो। जब मैं उनके उन्हें पता पता चला कि मैं तैयारी कर रहा हूँ तो उन्हें पता चला, फिर वो बोले कि पीटी का अच्छे से एग्ज़ाम दे दो। फिर जब एग्ज़ाम दिया तो बोले कि नहीं अब कोचिंग कर ही लो, क्योंकि मेरा जो पढ़ाई है वो कंटिन्यूसली नहीं रहा है। तो फिर बोले कि नहीं ज़रूरी है करना, तो मैंने यहाँ ज्वाइन कर लिया।
तो कह सकते हैं कि वो जो भैया जिनके कमरे में आप रहते थे, जिन्होंने खाना बना कर आपको खिलाया, मोटिवेट किया, और जो सदर सीईओ हैं उन दोनों की बहुत बड़ी प्रेरणा, बहुत बड़ा योगदान आपकी इस कामयाबी में रहा है।
यस सर, उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है मुझे यहाँ।
इसका जैसे आप कैटलिस्ट आईएएस में आए, कोचिंग की कितनी भूमिका रही आपकी सफलता में?
कोचिंग की यहाँ जब मैं यहाँ आया तो फर्स्ट टाइम मेरा ये फर्स्ट कोचिंग था भी, तो मुझे पहले लगता था कि आखिर कोचिंग होता क्या है। जब मैं यहाँ आया तभी मुझे पता चला कि कोचिंग आखिर होता ये है, क्योंकि अगर हम एग्जामिनेशन सेंटर में जा रहे हैं तो हम लड़ाई करने जा रहे हैं। एक योद्धा को भी द्रोणाचार्य या फिर उसके गुरु की आवश्यकता होती है, तो उसी तरह एग्जामिनेशन के लिए भी किसी न कोई ना कोई गुरु की आवश्यकता होती है, जो मुझे यहाँ बेहतर तरीके से मिला और उनका सहयोगात्मक रवैया मुझे इस मंजिल तक पहुँचाने में काफ़ी सहयोग।
तैयारी के दौरान किसी तरह की मुश्किल आई पढ़ाई में, इमोशनल या इकोनॉमिकल?
हाँ, सभी तरह की कठिनाई आती थी। कभी-कभी सोचा करता था तो डिप्रेस्ड हो जाता था कि क्या करूँ क्या ही ना करूँ, होगा हो पाएगा या ना हो पाएगा। पर एक मन में था कि नहीं अब चल ही लिए हैं तो चलना ही तो पड़ेगा।
यही रहा।
चूँकि आपको शिक्षा सेवा मिला है और आप अपनी ज़िंदगी में, जैसा कि आपने बताया, शिक्षा से जूझते रहे हैं, आपको कई बार ब्रेक करनी पड़ी अपनी शिक्षा, किस तरह का काम करेंगे, क्या प्रायोरिटी रहेगी आपकी?
मैं इस क्षेत्र में ज़्यादातर मैं जिस क्षेत्र से बिलोंग करता हूँ उस क्षेत्र में शिक्षा की मैंने देखा है घोर समस्या रही है, क्योंकि स्कूल कॉलेज जहाँ एक पास में मिशनरीज स्कूल भी है तो वहाँ नदी आती है, बाढ़ के सीज़न पे बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ता है जितने भी student हैं सभी को। तो फिर ग्रामीण क्षेत्र है, वहाँ लोग शिक्षा को उतना तवज्जो नहीं दे पाते हैं, वे पर डे के जो अपने डेली लाइफ है उसी पे बिजी रहते हैं। तो फिर आ, मैं अगर इस क्षेत्र पे आता हूँ तो शिक्षा पे बेहतर ध्यान देने की कोशिश करूँगा।
चूँकि आप अधिकारी बन गए हैं, क्या ऐसा हो रहा है कि आपके मम्मी पापा के पास अब रिश्ते आ रहे हैं, लोग ज़्यादा जुड़ना चाह रहे हैं कि भाई हमारे साथ हमारी बेटी की शादी करा दो, ऐसा कुछ हो रहा है?
नो सर, अभी तक तो ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है, आ, लेकिन मे भी हो सकता है क्योंकि मैं तो घर से अभी दूर ही रहता हूँ, तो अभी मुझे बताया नहीं गया है।
अभी ऐसा कुछ बताया नहीं गया। जो लोग तैयारी करने आ रहे हैं सुभाष आगे इस दिशा में, उसके लिए कोई सलाह है आपके पास कि क्या तैयारी में ध्यान रखें, किन बातों का?
तैयारी में बस यही ध्यान रखें कि आप आप में धैर्य, साहस और ये आप दृढ़ संकल्प हैं इस क्षेत्र में, अगर किसी भी क्षेत्र में जाने के लिए तो आप उस पर लगे रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी आपको।
सुभाष, आपकी इस पूरी कामयाबी के लिए बहुत बधाई, आपको शुभकामनाएं आपके भविष्य के लिए, आप आगे और अच्छा करें और बेहतर काम करें। तो ये सुभाष अनुराग एक्का हैं और इन्होंने दो आपका दो सौ चालीसवां दो सौ उनतीसवां रैंक इन्होंने हासिल किया है इस परीक्षा में और इनको शिक्षा सेवा मिला है।
दो सौ उनतीस रैंक।
और इन्होंने जैसे कि बताया कि शिक्षा को लेकर ये जूझते रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, तो ये शिक्षा के क्षेत्र में काम करना चाहेंगे। और इनके पिताजी बहुत बड़ी प्रेरणा रहे हैं इनके लिए कि वो चाहते थे किसान होने के नाते भी उन्होंने इनको बहुत प्रेरित किया कि अधिकारी बने और ज़िंदगी में कई सारे लोग जिनका इन्होंने जिक्र किया उनका योगदान रहा। तो जाहिर सी बात है, एक कामयाब आदमी का चेहरा हमें स्क्रीन पर दिखता है, लेकिन उसके पीछे कई शिल्पकार होते हैं और वो शिल्पकार जो हैं जिनके कमरे में ये रहकर पढ़ाई करते थे, जिन्होंने इनको खाना बनाकर खिलाया है, जिन्होंने इनको कोचिंग में एडमिशन दिया, या कैटलाइट कैटलिस्ट आईएएस के जो लोग, जो शिक्षक हैं उनका योगदान, तो कई लोगों का बहुत योगदान सुभाष की कामयाबी में रहा है। तो उम्मीद है कि जो भी अभ्यर्थी आगे तैयारी कर रहे हैं तो इन्होंने जो भी सलाह दी है, जो धैर्य की बात की या निरंतरता की बात की, उसका ध्यान रखेंगे। फिलहाल हमें इजाज़त दीजिए सहयोगी नूतन की तिर्की के साथ मैं सूरज, The Followup ranchi.
Biome.
Doctor बनने का है सपना मगर सही गाइडेंस की है कमी, तो आए बायोम ranchi में सिर्फ मेडिकल की तैयारी के लिए एक बेहतरीन संस्थान, नीट और एम्स की तैयारी के लिए सन 2001 से मेडिकल प्रिपरेशन के लिए सबका भरोसेमंद संस्थान बायोम, हीनू एवं नगरा टोली ranchi.
The follow up.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.